Now we will see what are the findings for ICT use in public and private sector in Pakistan. अभी तो हमने ये देखा कि हमारा Public and Private Sector जो थे वो कंसेंसस में थे कि वाकई जो टेक्नोलॉजी है वो छोटे बच्चों के साथ भी इस्तेमाल करनी चाहिए, इससे हमें बड़े फ़ायदे मिल सकते हैं। हम उनके नॉलेज को स्पीड अप कर सकते हैं, उनकी डिसीजन मेकिंग को बढ़ा सकते हैं, उनके लर्निंग आउटकम्स को बेहतर बना सकते हैं। लेकिन जब इस बात का सर्वे किया गया कि इन हमारे डिफरेंट जो इदारे हैं Public और Private Sector के, उनमें वाक़यतन इस वक्त जो सूरत हाल है, फैक्चुअल जो सूरत हाल है वो क्या थी, तो हमें पता चला कि public sector teachers have less opportunities, skills and facilities for IC integration. बहुत से ऐसे स्कूल थे, देखिए जो बड़े शहरों के स्कूल हैं उनमें ये सिचुएशन नहीं थी, लेकिन बहुत से जो रिमोट एरियाज़ हैं जहाँ के स्कूल्स हैं वहाँ पे इक्विपमेंट की भी कमी थी, ख़ास तौर पे Early Childhood के लिए, क्योंकि ऐसा तो हुआ हमारे मुल्क में कि जितने भी हमारे सेकेंडरी या हायर सेकेंडरी स्कूल्स थे वहाँ पे कंप्यूटर लैब्स भी हैं और उनको एक्सेस भी है बच्चों को, लेकिन जो Early Childhood के क्लासरूम्स थे वहाँ पे ऐसे कई क्लासरूम्स थे जिनमें अभी कंप्यूटर की एक्सेस थी ही नहीं या अप्रोप्रिएटली इक्विपमेंट ही मौजूद नहीं था। Teachers have less interest in utilization of ICT in the classroom. तो अब असातिज़ा भी इस बात में दिलचस्पी नहीं रखते थे, हम Public Sector की बात करें कि भाई जिनको वो ICT यूज़ करने का शौक़ हो, वजह एक ही थी, उनका अपना एक्सपोजर नहीं था, उनकी प्रोफेशनल डेवलपमेंट नहीं हुई हुई और उनकी एक्सेस नहीं थी खुद टेक्नोलॉजी तक, तो वो बच्चों को भी ज़ाहिर है इस्तेमाल कराने में फिर उनको मुश्किल पेश आती है कि मुझे चीज़ नहीं आती तो मैं अगले को कैसे सिखा सकता हूँ। तो बिल्कुल इसी तरह से हमारे इन असातिज़ा का इंटरेस्ट जो है वो महदूद था। Private teachers have more opportunities, skills and facilities regarding ICT integration. अब ये हमारा जो रिसर्च है वो ये बताती है कि जो Pakistan के अंदर जो Public Sector स्कूल थे, लेकिन जहन में रखिए ख़ास तौर पे जो इलीट स्कूल थे, चूँकि उनको उनके यहाँ रिसोर्सेज कुछ बेहतर होते हैं, फ़ीस स्ट्रक्चर कुछ बेहतर है, तो उन्होंने बेहतर जो फैसिलिटीज़ थी ख़ास तौर पे ECE के बच्चों के लिए वो प्रोवाइड की हुई थी। वहाँ पे कंप्यूटर भी थे, कंप्यूटर टीचर भी थे और टेक्नोलॉजिस्ट भी थे जो उसको मदद कर सकते थे। लेकिन समटाइम्स कोई एक ही टेक्नोलॉजिस्ट था, जैसे वो सेकेंडरी स्कूल के लिए भी वही है और ECE के कमरों के लिए भी वही है। Private teachers have a positive attitude toward the integration of ICT in teaching. तो जैसे मैंने अर्ज़ किया, अगर हमारा एक्सपोजर ही नहीं होगा तो टीचर्स का एक्सपोजर ही नहीं है तो वो छोटे बच्चों को कैसे सिखाएं। तो अब देखा गया कि चूँकि हमारा चूँकि Public Sector बहुत फैला हुआ है पूरे Pakistan के अंदर।
स्कूल्स हैं तो वहाँ पे प्रोफेशनल डेवलपमेंट तमाम स्कूलों में बच्चों की ICT के हवाले से नहीं हुई हुई असातिज़ा की। तो जब असातिज़ा की ट्रेनिंग नहीं हुई हुई तो फिर वो पॉजिटिव एटीट्यूड भी नहीं रखते, क्योंकि उनका ख्याल है कि अगर हम टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे तो शायद हमारा वक्त ज़्यादा ज़ाया होगा और फिर बच्चे पढ़ेंगे कब। मतलब वो अभी इस कॉन्सेप्ट को बेहतर से जानते ही नहीं कि टेक्नोलॉजी के थ्रू भी पढ़ा जाता है और बेहतर पढ़ा जा सकता है। So lack of knowledge and skills regarding the use of ICT in teaching and learning among public sector schools teachers. अब देखिए, कुछ हमने ये देखा कि हमारे Public Sector के स्कूल जो हैं वहाँ भी जो आ, उन्होंने इक्विपमेंट तो ले लिए, उन्होंने चीज़ें मुतारिफ़ भी करवा दी, लेकिन जो उनके असातिज़ा भी थे उनकी भी प्रोफेशनल डेवलपमेंट अभी इस लेवल पे नहीं हुई कि जो होनी चाहिए। उनका एक्सपोजर नहीं है, उनको पेडागॉजिस का नहीं पता है, फ़िलासफ़ीज़ का नहीं पता है, तो कंप्यूटर बराए कंप्यूटर रखा हुआ है पेरेंट्स को बताने के लिए कि हम टेक्नोलॉजी के थ्रू पढ़ाते हैं। तो हम ये कह रहे हैं कि जो चीज़ें जिस तरह से इस्तेमाल होनी चाहिए उस तरह से इस्तेमाल नहीं हो रही थी। No ICT facilities in public schools, और Public स्कूल्स में तो बहुत से ऐसे हमारे ECE क्लासरूम्स थे जिनमें कंप्यूटर था ही नहीं। So significant difference in public and private sector teachers regarding effective use of ICT. मजमूई तौर पर हमने ये देखा कि दोनों सेक्टर्स में खासा फ़र्क था। अब ज़रूरत इस बात की है कि हमारी गवर्नमेंट्स भी एक्नॉलेज करें ICT के यूज़ को, ICT की अहमियत को, और जो हमारी ECE है, Early Childhood and Care Education, उसमें ECT को प्रॉपर ICT को प्रॉपर जगह दी जाए और प्रॉपर एसेंशियल इक्विपमेंट वहाँ फ़राहम किया जाए, वहाँ के असातिज़ा को ट्रेनिंग दी जाए। जब ट्रेनिंग दी जाएगी और उनको ख़ुद अच्छी अच्छी बातें पता चलेंगी तो फिर उनका इंटरेस्ट भी डेवलप हो जाएगा और फिर वो बेहतर तरीके से बच्चों में भी उस इंटरेस्ट को इनकॉर्पोरेट कर सकेंगे।